गोदी में बैठ कर मुख्य मंत्री बनने निकले है मित्रों उनकी गोदी में बैठ कर उनका उदेश सत्या प्राप्त करना है और अपना भाजपा का उदेश जारखन को विकास के रास्ते पर आगे ले जाना है जारखन को विकास के रास्ते पर ले जाने का काम केवल और केवल मोदी जी के नेत्रुत वाली भारतिय जंता पार्टी ही कर सकती है और मित्रो मैं आपको कहने आया हूँ कि जो पार्टियां टिकीट मांटने में खरीद फरोग करती हो जो पार्टियां आदिवास्यों का सोशन करती हो जो पार्टियां जारखन की रतना के विरोधी हो जो पार्टियां अर्बो खर्बो का ब्रश्टा चार करती हो वो पार्टियों को वॉट देकर जारखन का विकास नहीं होता रगुवर्दास ने पांक साल के अंदर जीरो करप्षन वाली सरकार देने का काम जारखन के अंदर हमारे मुख्यमंत्री रगुवरदाजी ने किया है उन पर करप्षन का कोई आरोप नहीं लगा सकता है मित्रों यहां में आया हूँ तब मेरे पिछड़ा समाज के सभी लोगों को बताना चाहता हूँ कि भारतिय जन्ता पार्टी की चुनावी घोषना पत्र में हमने तै किया है कि जैसे है भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनती है आदिवासियों का और दलीतों का आरक्षन कम करे बगर OBC समाज के आरक्षन को बढ़ाने के लिए हम एक कमिटी बनाने की तैयारी कर चुके हैं मेरे OBC समाज के भाई औ बेनों को न्याई दिलाने के लिए ये भारतिय जन्ता पार्टी बहुत सारे योधनाय लेकर आई है मित्रो पांच साल में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने चक्रधर पूर्वरे जिले के अंदर धेर सारे काम मैं आज स्री राहूल गांदी यहां पर है उनको चैलेंदे ने आया हो के राहूल बाबा आपके 55 साल का सासन हमारे 5 साल का सासन हिसाब लेकर मैदान में आ जाओं हमने 5 साल के अंदर एक प्रकार से विकास की गंगा को आदिवासी के घर में पिछड़े समाज के दलित समाज के घर में पहुचाने का काम किया है इतने सालों तक भगवान बिर्शा मुंडा का समारक बनाने की किसी को सूध नहीं थी भारतिय जन्ता पार्टी ने उनके जन्म के स्थल पर और उनकी कर्म स्थली पर उनके सन्मान में समारक बनाकर भगवान बिर्शा मुन्डा को सच्ची स्रद्धान जली देने का काम ये भारतिय जनता पार्टी की चक्रदरपूर के अंदर दसको पुरानी मांग थी ओवर ब्रीज बने हमने ओवर ब्रीज बनाया अनुमंदल कौड का निर्मान हुआ चक्रदरपूर में पीने के पानी के लिए 500 वाड एम से चक्रदरपूर तक लाइन डाल कर चक्रदरपूर के पीने की पानी की समस्या को ये भारतिय जनता पार्टी ने सौल साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले